ओम शान्ती चोदा आठ के इश्वरिय महावाख्य मीठे बच्चे तुम ड्रामा के गुप्त रास को चानते हो कि यह संगम युगी चड़ते कला का युग है सतियुग से लेकर कलाई कम होती चाती है प्रश्ण है सबसे उत्तम सेवा कौन सी है और वह सेवा कौन करते जवाब भारत को स्वर्ग बनाना, रंग को राव बनाना, पतित को पावन बनाना, यह सबसे उत्तम सेवा है ऐसी सेवा एक बाप के सिवाए और कोई कर नहीं सकता बाबा ने ऐसी सेवा महान सेवा की है तब तो उसकी इज़त रखते हैं सबसे पहला सोमनात का मंदिर बना कर उसी की ही पूजा करते हैं गीत है आखिर बह दिन आया आज, उम शान्ती, आज की मुरली के में पॉइंट से बाबा कहते हैं आत्मा गुप्त है, शरीर परद्यक्ष है, आत्मा देखने में नहीं आती है, इन कावनिटों है, तो जरूर इस शरीर से ढखी हुई है, इसलिए इसको गुप्त कहा जाता है आत्मा खुद कहती है मैं निराकार हूँ यहां साकार में आकर के गुप्त बनी हूँ आत्माओं की दुनिया ही निराकारी दुनिया है इस शरीर द्वारा आत्मा करम करती है बाबा आते हैं भारत को फिर से गरीब से साहुकार बनाने तुम कहेंगे हमारा भारत गरीब था अच्छा ये साहुकार कैसे बना कब था ये तुम बच्चों को उन्हें समझाना है तुम ही जानते हो कि सत्युग में देवताओं के सिवाए कोई और धरम था ही नहीं बाबा कहते सत्युग में देवी देवताओं को रचता रचना का ज्यान भी नहीं था उन्हें नहीं पता कि हम उतरती कला में जाएंगे अगर ऐसे पता होता तो उनकी बादशाई का सुख न रहता उनको भी चिंता लग जाती अभी तुमको भी चिंता लगी हुई है कि हम तमो पर्धान से सतो पर्धान कैसे बने हम आत्मा है ये तुमें पक्का करना है बाबा कहते देखो बच्चे अभी तुम मेरी कितना रिगार्ड रखते हो तो तुम किसकी इच्जत रखते हो जरूर वो कभी कुछ देखर के गया होगा सोमनात का मंदिर देखो तुमने कितने अच्छे से बनाया जिसको लूट ले गए लक्ष्मी नारायन के मंदिर को कभी कोई लूटता नहीं है बाबा कहते बच्चे राजाओं में भी नंबरवार होते हैं कोई छोटे मर्दबे वाले भी होते तो कोई बड़े मर्दबे वाले भी होते है अभी तो तुम ऐसे करम किये हैं जो जट से पतित बन गए हूँ मैं ही आकर तुम उंच से उंच बनाता हूँ सेकंड में जीवन मुक्ति तुमें मिल जाती है तुम कहते हो बाबा हम आपके हैं बाबा कहते बच्चे तुम विश्व के मालिक बनो इतना पुरशारत करो अभी तो तुम सबी आत्माएं मेरे बच्चे हो लेकिन बच्ची का चेहरा देखके उतर जाते हैं बच्चा पैदा हुआ तो खेंगे हां वारिस बना ऐसा होना नही शिप बाबा के तो सब बच्चे हैं, मनुश्य सुनते हैं, तो कहते हैं ये बाते तो कब सुनी नहीं, ना कोई शास्त्रों से पड़ी हैं, ये तो बहुत वंडर्फुल बाते हैं, बाबा कहते हैं, अच्छा बच्चे मैं तो गरेब निवास हूं, तुमें सहुकार बनाता तुम पुरुशारत कर साहुकार बनो अच्छा मीठे मीठे सिकिल दे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते धारना है रच्चेता और रच्चना का ग्यान बुद्धी में रख सतो परधान बनने का पुर्शारत करना है बस एक ही चिंता रखनी है कि हम सतो परधान बने इस बेहत के ड्रामा को बुद्धी में रख अपार खुशी में रहना है बाप समान इच्चत पाने के लिए पतितों को पावन बनाने की सेवा करनी है आज का वर्दान and ever ready بن, हर प्रस्तिती रुपी पेपर में full pass होने वाले ever happy भव जो ever ready हैं, उन्हों का practical सवरूप ever happy है कोई भी प्रस्तिती रुपी पेपर वा प्रकिर्तिक आपदा द्वारा आया हुआ पेपर वा कोई शरीरिक करम भोग रुपी पेपर आ जाये इन सब परकार के पेपर्स में फुल पास होने वाले को एवर एडी कहेंगे जैसे समय किसी के लिए रुकता नहीं ऐसे कभी कोई भी रुकावट रोक ना सके माया के शुक्षम वास्थूल विगन एक सेकिंड में समाप्त हो जाएं तब कहेंगे एवर हैपी स्लोगन है समय पर सर्वशक्तियों को कारे में लगाना अर्थात मास्टर सर्वशक्तिवान बनना है नाज का स्वमान रहेगा मैं मास्टर सर्वशक्तिवान एवर हैपी हूँ हर हाल में खुशहाल चाहे कोई भी पेपर आजाए लेकिन खुशहाल ओम शान्ति प्रुट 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 प्रुट